हलो दोस्तों आज मैं फ्रेम ओले टास्ट के कुछ मुमेंट लेकर आई हूँ यहाँ पर जब हिमानसी और सिधार्थ ने फ्रेम को पकड़ रखा था तो यहाँ पर आसिम बार बार जाके सिधार्थ को इंस्टिगेट कर रहे थे और हमेशा की तरह यहाँ सना बीच में आ जाती है और आसिम से कहती रहती है कि पीछे रह के बाद कर लेकिन आसिम चाहते थे कि यहाँ पर सिधार्थ प्रवोक हो जाएं और वो फ्रेम को छोड़ दें और सना यहाँ पूरी तरह से कवर कर रही थी सिधार्थ को और जब आसिम पीछे नहीं हट रहे थे तो यहाँ पर देखे सना ने आसिम के बालों को पकड़ लिया और दो-तीन बार उन्हें धक्का भी मारा सिर्फ आसिम को सिधार्थ से दूर हटाने के लिए इपनी लाई में सना कभी इतनी अग्रेसिम नहीं हुई कि किसी को धक्का मार दे लेकिन यहाँ पर देखे आसिम को कैसे उन्होंने धक्का मारा और शैना सब तक वहाँ से पीछे नहीं हटी जब तक कि आसिम जाकर बैट नहीं गये बिग बॉस में चाहे कोई भी फाइट हुई हो सिधार्थ की किसी से भी सना ने सिधार्थ को अकेला नहीं छोड़ा आपका क्या कहना है दोस्तों कमेंट करके हमें बताएगा और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा